Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज हम बात करने वाले हैं safety के ऊपर। मतलब safety क्या है, safety हम कैसे रख सकते हैं, safety रखने से हम कितने परसेंट एक्सीडेंट रोक सकते हैं और पीपीई के बारे में भी बात करेंगे। तो आज का पूरा टॉपिक जो है वो safety के ऊपर रहेगा, क्योंकि safety फर्स्ट होती है। तो अगर हम safety रखते हैं तो हम accidents भी रोक सकते हैं, क्योंकि जब आग लगती है, आग लगने से पहले अगर हमने प्रिकॉशंस लिए होते हैं तो उस प्लेस पे आग भी नहीं लग पाती है। तो safety बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए आज हम पूरा safety के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे safety क्या है। देखिए, safety एक ऐसा हथियार है अगर जिसे हम यूज़ करते हैं तो 98% एक्सीडेंट हम अपनी रोज़ की लाइफ से अवॉइड कर सकते हैं। अगर हम safety रखते हैं तो हमें किसी भी तरह का खतरा नहीं आ पाएगा, हम तक कोई भी तरह का खतरा नहीं आ पाएगा। अगर हम safety रखते हैं तो हमारी बॉडी को कोई हार्म नहीं हो पाएगा और किसी भी तरह की रिस्क लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर और अगर safety रखते हैं तो हम अपने घर में तो सेफ़ रह ही सकते हैं, साथ साथ अपनी वर्क प्लेस पर भी सेफ़ रह सकते हैं। तो safety रखना बहुत ज़रूरी है। तो अब बात हुई है safety की, तो safety रखना हम शुरू कहाँ से करें? तो safety की शुरुआत हमें खुद से करनी होती है। जब हम खुद सेफ़ रहेंगे तभी दूसरों को सेफ़ रख पाएंगे। तो इसे हमें पहले खुद अप्लाई करना होगा अपने ऊपर, तब हम दूसरों को बता पाएंगे। ठीक है, तो हम safety की शुरुआत करते हैं पीपीई से, यानी कि पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट से। तो देखिए, पीपीई जो है वो होता है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। अगर हम ये वियर करके कोई भी वर्क करते हैं या फिर हम अपनी रेगुलर लाइफ में भी पीपीई पहनते हैं, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, तो हमारे लाइफ से 98% एक्सीडेंट अवॉइड हो जाते हैं। रेगुलर लाइफ में अगर जैसे कि कोई ड्राइव कर रहा है तो वो हेलमेट अगर पहनता है तो उस उसका जो एक्सीडेंट अगर बाय चांस हो भी जाता है तो हेलमेट की वजह से जो सर पे लगने वाली चोट होती है वो अवॉइड हम कर सकते हैं, तो इससे हम बच सकते हैं। ठीक है, और उसके साथ साथ अगर वर्क प्लेस पे हम पीपीईस पहन के वर्क करते हैं तो ये समझ लीजिए 98% एक्सीडेंट अवॉइड कर सकते हैं। 90 ठीक है, 98% एक्सीडेंट हम अवॉइड कर सकते हैं। क्योंकि क्या होता है, कोई भी एक्सीडेंट होने से पहले अगर हमने अपनी बॉडी पर safety रखी है तो हमारी उस बॉडी पार्ट पर वो हार्म कर ही नहीं पाएगा, तो हार्म होगा ही नहीं तो कोई नुकसान भी नहीं होगा और हमारी बॉडी को कोई तकलीफ़ भी नहीं होगी। तो इसलिए पीपीई पहनना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, वैसे तो इतनी सारी चीज़ें अरेंजमेंट रहता है कि किसी को भी कोई नुकसान नहीं होने पाए, पर पीपीईस पहनने के बाद भी बहुत सारे एक्सीडेंट हम अवॉइड कर सकते हैं। ठीक है, और इसके साथ हम एक दो चीज़ें और कर सकते हैं, जैसे कि अगर हम वर्क प्लेस पर तो अपने साथ के लोगों को ट्रेनिंग दे सकते हैं, सुपरवाइज़ कर सकते हैं कि कौन सा वर्क कैसे करें, किस टाइप की पीपीई पहन के पहनना ज़रूरी है उस वर्क को करने के लिए। ठीक है, तो पीपीई का भी बहुत मेन रोल है इसमें। तो अगर हमें अपना वर्क प्लेस सेफ़ रखना है तो हमें पीपीईस पहनना ज़रूरी है, अपने साथ के लोगों को गाइडलाइंस देना ज़रूरी है कि वो कैसे safety रखें।
ठीक है तो ये तो बात हो गई पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट की। अब इसके हम कैसे इसको बॉडी पे वेयर कर सकते हैं, इसके बारे में भी, भी आपको बताऊँगी। देखिए, सबसे पहले स्टार्टिंग होती है हेलमेट से, यानी कि हेड प्रोटेक्शन से। अगर हम हेलमेट पहनते हैं तो हमारे सर पे जो लगने वाली चोट होती है वो अवॉइड हो जाती है और इससे भी एक्सीडेंट रुक सकता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा ईयर प्लग्स। आपने देखा होगा industries में बहुत शोर होता है, मशीन्स का शोर होता है या फिर अदर भी बहुत सारे नॉइज़ रहते हैं। तो इससे क्या होता है, अगर हम रेगुलर रेगुलर ये सारा नॉइज़ सुनते हैं तो हमारे कानों को हार्म हो सकता है, हो सकता है हमें सुनने में प्रॉब्लम आ जाए। तो इसीलिए ईयर प्लग्स पहनना भी ज़रूरी होता है, जिससे हमारे कानों को कोई भी नुकसान ना पहुंचने पाए। उसके बाद आता है वेस्ट क्लॉथ्स, मतलब मतलब कि हमें फुल स्लीव के क्लॉथ्स पहन के काम करना चाहिए और साथ ही सेफ्टी जैकेट भी पहन के रखना चाहिए। ठीक है, उसके बाद आती है सेफ्टी ग्लव्स। अगर हम ग्लव्स पहनते हैं तो ये समझ लीजिए आप कोई भी केमिकल वाली चीज़ अगर छू लेते हैं तो वो जो हार्म होगा वो ग्लव पे ही होगा, आपके हाथों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंच पाएगा। आँखों के लिए भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई बहुत सारे टाइप की गंदे एयर जो रहती है industries में रहती है, हार्मफुल वायरस उसमें रहते हैं। ठीक है, कोई भी तरह की डस्ट या फिर कुछ भी तरह का केमिकल आपकी आँखों में ना चला जाए, इसलिए हम ईयर वियर भी पहनते हैं, यानी कि गॉगल्स पहन के रखना ज़रूरी है। फिर नेक्स्ट आता है डस्ट मास्क। ये डस्ट मास्क क्यों पहनते हैं? जो भी हम एयर इनलेट कर रहे हैं, इनहेल कर रहे हैं, तो उसके अंदर कोई भी तरह का केमिकल हो सकता है जिसे हम सूंघ लेते हैं तो हमारी लंग्स में प्रॉब्लम हो सकती है, इस वजह से हमें मास्क पहनना भी ज़रूरी होता है। ठीक है, उसके बाद आता है प्रोटेक्टिव बूट्स। हमें सेफ्टी शूज़ पहनना भी ज़रूरी होता है, उसे बोला जाता है सेफ्टी शूज़ भी बोला जाता है। तो सेफ्टी शूज़ पहनना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि मान लीजिए कोई भी भारी सामान अगर आपके पैरों पर गिरता है तो इससे आपके पैरों को कोई नुकसान नहीं हो पाएगा। तो देखिए क्या हो गई ये सारी चीज़ें। सबसे पहले हेलमेट हो गया, ईयर प्लग हो गया, आई गॉगल्स हो गए, वेस्ट क्लॉथ्स यानी कि सेफ्टी जैकेट, डस्ट मास्क हो गया, सेफ्टी ग्लव्स हो गए और बूट्स यानी कि सेफ्टी शूज़ हो गए। तो ये सारी सात चीज़ें हैं जिन्हें हम अगर अपने लाइफ में अप्लाई करते हैं रेगुलर लाइफ में, वर्क प्लेस पे, तो हम अपने आप को सेफ रख सकते हैं, क्योंकि अगर हम खुद को सेफ रखेंगे तभी दूसरों को सेफ रख पाएंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए पीपीईज़ पहनना क्यों ज़रूरी है और पीपीईज़ पहनने से मना करने के एक्सक्यूज़, चार एक्सक्यूज़ जो हैं वो क्या रहते हैं। पुअर फिट, फिटिंग नहीं है, नॉट ईजीली एक्सेसिबल, हम उन्हें ईजीली पहन नहीं पा रहे हैं, टू हॉट, ज़्यादा ही गर्म है, पहनने के लिए वो ज़्यादा ही गर्म है, और लुकिंग अनअट्रैक्टिव, अच्छा नहीं दिखता है। पर ये देखिए ये सारी चीज़ें हम अवॉइड करनी होंगी अगर हमें सेफ्टी रखनी है तो। देखिए नाइन क्या होता है वर्क प्लेस पे, नाइन परसेंट इंजरीज जो है वो किससे होती है? हेड इंजरी होती है, जिसकी वजह से हमारी जान जा सकती है, ठीक है। और फिफ्टी परसेंट कंस्ट्रक्शन साइट पे वर्कर्स को आई इंजरीज हो जाती है, ठीक है, क्योंकि केमिकल्स इतना रहता है ना वहाँ पे, जिसकी वजह से आई इंजरीज हो जाती हैं। ट्वेंटी फाइव परसेंट जो वर्कर रहते हैं उनका accidents हैंड ग्लव ना पहनने की वजह से फिंगर्स और हैंड्स पर कोई भी चीज़ गिरने की वजह से हैंड इंजरीज हो जाती है। और ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर एयर मफ नहीं लगाते हैं तो उनको उस कानों में सुनने की प्रॉब्लम हो जाती है। तो देखिए इतनी सारी चीज़ें अगर आप ये नहीं करते, इतने परसेंट तक इंजरीज आपकी बॉडी पर हो सकती हैं। तो अगर आप पीपीज़ पहन सक पहनते हैं तो आप इन सारी चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। तो पीपीज़ पहनना बहुत ज़रूरी है, पीपीईज पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, ठीक है। तो देखिए the A B Cs of P Ps, ये ए बी सी है पी पी का अगर हम राइट इक्विपमेंट यूज़ कर सकते हैं, करते हैं तो हम सेफ रह सकते हैं, ठीक है। पीपी पीपीई एक बहुत ही आसान तरीका है खुद को सेफ रखने का वर्क प्लेस पर, ठीक है। तो देखिए सारी चीज़ें मैं आपको बता चुकी हूँ। हेड प्रोटेक्शन हम रख सकते हैं, आई प्रोटेक्शन हम कर सकते हैं, ईयर प्रोटेक्शन हम कर सकते हैं, बॉडी प्रोटेक्शन हम सेफ्टी जैकेट पहन के कर सकते हैं, ग्लव्स पहन के हम हैंड प्रोटेक्शन कर सकते हैं, सेफ्टी शूज़ पहन के हम अपना फुट प्रोटेक्शन कर सकते हैं। इसमें एक आया है नया फॉल प्रोटेक्शन। ये क्या होता है, कोई भी अगर हाई हाइट पर काम करता है, वर्क फ्रॉम हाइट्स करता है, हाइट पर वर्क करने से क्या होता है, उसको रिस्क रहता है नीचे गिरने का, तो एक सेफ्टी हार्नेस रहती है जिसको अगर वो पहनता है तो किसी भी ऊँची जगह से वो अगर नीचे गिरता है तो वो गिर नहीं गिर नहीं पाता है, हवा में झूल जाता है। तो हार्नेस पहनना यानी कि हार्नेस यानी कि फॉल प्रोटेक्शन पहनना भी ज़रूरी होता है। तो ये वर्क सेफ्टी एट वर्क रहता है, सेफ्टी एट हाइट्स पर रहता है ये। तो वर्क प्लेस पे हम ऐसी ऐसी सेफ्टीज़ अगर रखते हैं तो हमारी बॉडी को कोई हार्म नहीं होता है। तो सेफ्टी में सबसे पहले स्टार्टिंग किससे होती है, पीपीई से, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें रहती है सेफ्टी में, बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें जिन्हें हम करते हैं तो हम अपने लाइफ के एक्सीडेंट रोक सकते हैं। रोज़ में रोज़ की ज़िंदगी में जो आने वाले accidents होते हैं उन्हें हम अवॉइड कर सकते हैं। तो सेफ्टी रखना भी बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए आप लोग भी ध्यान रखिएगा सेफ्टी का। So stay safe, thank you.